हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel GS magnet में। जैसा कि आज के इस लाइव सेशन में हम लोग बिहार पुलिस मद्य निषेध विभाग में जो वैकेंसी छः सौ नवासी सीटों पर निकला है, इस छः सौ नवासी सीट के लिए हम लोग अपना इसमें एक एक सीट पक्का करने के लिए आज के इस लाइव सेशन में जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट नंबर 19 को सॉल्व करेंगे, जिसमें आपको कंप्लीट 100 प्रश्न कवर कराया जाएगा और 100 के 100 प्रश्न आपके एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और यह 100 प्रश्न आपके बिहार पुलिस मद्य निषेध के जो सिलेबस है उस सिलेबस पर भी आधारित है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि किसी भी तरह का कोई गलती छिहत्तर पदों में जो आपका बिहार पुलिस मद्य निषेध का एग्जाम हुआ था उसमें आप गलती किए थे, रिजल्ट नहीं बना था, तो वह गलती पुनः इस छः सौ नवासी वाले वैकेंसी में ना हो, इसलिए आप सभी अपना थोड़ा सा वक्त निकाल करके लाइव सेशन के साथ जुड़िए, जिससे आपकी तैयारी का लेवल भी पता चल जाएगा और आप कितना क्वेश्चन सौ में अटेम्प्ट कर पाते हैं यह भी आपको साथ साथ पता चल जाएगा। तो जल्दी जल्दी से वीडियो को शेयर कीजिए, आपके पास जो भी स्टडी वाला ग्रुप है सभी लोग शेयर कीजिए, स्टेटस पर डाल दीजिए ताकि और भी प्यारे साथी इस क्लास से जुड़ सके और इस लाइव क्लास से अब वो भी बेनिफिट उठा सके। तो चलिए वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हम लोग क्लास को स्टार्ट करें आज। तो चलिए अब हम लोग अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे और पहले प्रश्न पे आएंगे और पहले प्रश्न का आंसर शुरू से लेकर अंत तक आप सभी क्लास अटेंड कीजिएगा और कमेंट में आप सभी अपना अपना आंसर बताइएगा, ठीक है ना। और लास्ट में सभी लोग अपना स्कोर भी बता दीजिएगा कि सौ में आप कितना कवर कर पाए क्वेश्चन को, ठीक है ना। तो चलिए आते हैं हम लोग अपने पहले प्रश्न पे। जैसा कि देख लीजिए आपका पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि बिहार में पहला कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था, आप सभी लोगों को बताना है। यह बिहार के दृष्टिकोण से जो आपका क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अगर बात किया जाए कि दिसंबर 1922 में, ध्यान दीजिएगा दिसंबर 1922 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था आपका गया में हुआ था, तो इस प्रश्न के लिए आपका सही आंसर डी हो जाएगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी। दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक का मुख्यालय कहाँ है। भारतीय औद्योगिक यानी कि निवेश बैंक का मुख्यालय आप सभी को बताना है। तो इसके मुख्यालय का अगर बात किया जाए तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कोलकाता में है। कहाँ है? कोलकाता में है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, तीन नंबर, अठारह सौ सत्तावन से उनसठ तक का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक के लेखक कौन है? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम पुस्तक के लेखक आप सभी को बताना है। तो तीन के लिए आपका सही जवाब option number A Karl Marx और एफ एंगल्स हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए तो चलिए चौथा नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि पाइका नृत्य का संबंध किस राज्य से है। पाइका नृत्य का संबंध आप सभी को बताना है किस राज्य से है। तो देखिए पाइका नृत्य का संबंध का अगर बात किया जाए तो पाइका जो नृत्य है इस नृत्य का संबंध आपका बिहार झारखंड, आप सभी याद रखिएगा, ठीक है ना। बिहार झारखंड जो मुंडा समुदाय के द्वारा मनाया जाता है पाइका नृत्य, किसके द्वारा? मुंडा समुदाय के द्वारा। तो आप सभी जानते हैं कि पंद्रह नवंबर दो हज़ार को बिहार से झारखंड को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया, ठीक है ना। लेकिन ऑप्शन में कहीं भी झारखंड की बात नहीं किया गया है, तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका, ध्यान रखिएगा बिहार। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए पांच नंबर, इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक कौन है? इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक आप सभी को बताना है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए छह नंबर, मिशन इंद्रधनुष कहाँ आरंभ किया गया? मिशन इंद्रधनुष कहाँ आरंभ किया गया आप सभी को बताना है। तो मिशन इंद्रधनुष जो है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि वाडनगर गुजरात में आरंभ किया गया था। चलिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक भी कीजिए, सेशन को शेयर भी कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चूंकि देख लीजिए वीवीआई क्वेश्चन का यहाँ पर सीरीज चल रहा है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है आप सभी लोगों को बताना है। तो विश्व जनसंख्या दिवस आपका ऑप्शन नंबर बी ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए आठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग लेड पेंसिल बनाने में किया जाता है? लेड पेंसिल बनाने में किसका उपयोग? तो ऑप्शन नंबर बी ग्रेफाइट का। ग्रेफाइट क्या है? हीरा का अपरूप होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका आठ नंबर है, किस कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया गया है? किस कंपनी को महारत्न का दर्जा दिया गया है आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि गेल को दिया गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए दस नंबर, भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक लोहा का उत्पादक राज्य है? सर्वाधिक लोहा का उत्पादक राज्य कौन सा है आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर उड़ीसा, और हाल ही में पूछा गया था छिहत्तर पदों में इस प्रश्न से संबंधित प्रश्न, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए ग्यारह नंबर, संसद द्वारा पास किया हुआ विधेयक तभी एक नियम कानून बन पाता है जब उसे निम्नलिखित में से किसने पास किया हो। देखिए संसद क्या करती है, दोनों सदनों से किसी भी प्रकार का जो विधेयक पास हो जाता है वो अंतिम रूप लेने के लिए राष्ट्रपति के पास जाता है, ऑप्शन नंबर डी ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए बारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है? एशियाई शेर के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन नंबर सी गिर उद्यान गुजरात, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए तेरह नंबर, साइनोबैक्टीरिया एक परितंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं क्योंकि वे किस कारण से अदा करते हैं आप सभी को बताना है। मैं छोटा कर देता हूं प्रश्न को जिससे आपको चारों ऑप्शन दिख जाए। तो इससे आपका कितना नंबर प्रश्न है देख लीजिए, आपका तेरह नंबर प्रश्न के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? तो आपका ऑप्शन नंबर बी वायुमंडलीय नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे आप सभी आ जाइए। अगला प्रश्न भी लॉन्ग प्रश्न है, देख लीजिए क्या पूछा जा रहा है, तब मैं ऑप्शन दिखाता हूँ। चौदह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमिलित करें तथा दिए गए कूटों में सही उत्तर का चयन करें। देखिए सही उत्तर आप सभी लोगों को बताना है और इसका ऑप्शन मैं दिखा देता हूँ, आप सभी देख लीजिए इसका, ठीक है ना। चलिए तो इसलिए इसका आंसर अगर मैं बताऊं तो चौदह के लिए आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, जून 2017 में वेनिस इटली में हुए विश्व सुंदरी काया सौष्ठव यानी कि बॉडी बिल्डिंग चैंपियन का खिताब जीतने वाली भारतीय यानी कि पहली भारतीय महिला कौन है? प्रथम भारतीय महिला का नाम आप सभी को बताना है। तो पंद्रह के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर डी भूमिका शर्मा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका सोलह नंबर, सामाजिक वानिकी किससे संबंधित है? सामाजिक वानिकी किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर बी खाली जमीन पर ईंधन चारे के लिए तथा पर्यावरण के हित के लिए पादप लगाना, ठीक है ना, यानी कि पौधा लगाना। अगला प्रश्न आप सभी से देख लीजिए सत्रह नंबर है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय मूल अधिकार नहीं है? भारतीय मूल अधिकार कौन नहीं है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि अपना शिक्षण संस्था बनाने पर प्रतिबंध, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए अठारह नंबर, अठारह नंबर, अठारह नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप सभी से देख लीजिए। मानव शरीर में पित्तरस का कार्य बताना है। पित्तरस का कार्य क्या होता है आप सभी लोगों को बताना है। तो 18 के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, एक नीचे दिया हो गया है और कट गया है आंसर मैं दिखा देता हूँ पीडीएफ बनाने में। तो इसके लिए आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वसा के पाचन के लिए पायसीकरण और वसा में विलय होने वाले विटामिन का अवशोषण, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से बेमेल को चुनिए। बेमेल को चुनना है आप सभी लोगों के लिए, तो उन्नीस के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नीलगिरी पहाड़ियाँ केरल में नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नीलगिरी के जो पहाड़ियाँ है ध्यान रखिएगा तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आ जाइए। अगला प्रश्न बीस नंबर है, एक परितंत्र में अपघटक कौन होते हैं? अपघटक कौन होते हैं? इस प्रश्न को छिहत्तर पद मध्य निषेध में इस बार पूछा गया था प्रश्न। इसके लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। तो बीस के लिए आपका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कवक और जीवाणु, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न इक्कीस नंबर है, मेगा ट्रॉपिक्स उपग्रह संयुक्त अभियान है किसका है आप सभी लोगों को बताना है। तो इक्कीस के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए भारत और फ्रांस, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न आप सभी से 22 नंबर पूछा जा रहा है, नेशनल रिमोट सेटिंग एजेंसी कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है आप सभी लोगों को बताना है। तो 22 के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हैदराबाद में है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे 23 नंबर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक है? कौन अनुवांशिक है आप सभी लोगों को बताना है। तो 23 के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक कीजिए यार, और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को और जोड़िए आप लोग। चलिए 24 नंबर प्रश्न को देख लीजिए, सोना में डैश मिलाया जाता है। सोना में क्या क्या मिलाया जाता है आप सभी लोगों को बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए तांबा और चांदी मिलाया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न 25 नंबर है, चिमनी से धुआं किस सिद्धांत से बाहर निकलता है? चिमनी से धुआं किस सिद्धांत से बाहर निकलता है आप सभी लोगों को बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि संवहन के द्वारा निकलता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी से देख लीजिए, छोटा कर देते हैं थोड़ा सा प्रश्न को, कि निम्नलिखित में से कौन संयुक्त परामर्शी मशीनरी स्कीम के अंतर्गत शामिल नहीं है? नहीं है आप सभी लोगों को बताना है। तो 26 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर डी केंद्रीय सचिवालय सेवाएं ग्रेड, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। सॉरी डी इधर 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 वाला होगा, इधर वाला ए बी और सी, ए बी और सी देख लीजिए इस प्रश्न को, ए बी और सी यह जो तीनों हैं वह क्या है, यानी कि मशीनरी स्कीम के अंतर्गत शामिल नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न आपका 27 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अगस्त 2018 में 11वें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करने, करने किया किया यहाँ पर ध्यान रखना। तो इस प्रश्न के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यानी कि डी पोर्ट लुइस मॉरिस, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए क्या पूछा जा रहा है आपसे, 28 नंबर प्रश्न, एक परितंत्र में किस्टोन जाति का क्या तात्पर्य है? किस्टोन जाति का क्या तात्पर्य है आप सभी लोगों का बताना है। तो 28 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी पर। अगला प्रश्न आपका 29 नंबर है, सूची ए और सूची दो में मिलान करें और सही से दिए नीचे गए कोड का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करें। सही उत्तर का चयन करना है, जल्दी से बताइए आप सभी लोग इसका आंसर क्या होगा। वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दिया, रोक दीजिए, उसके बाद इसका आंसर कीजिए। तो चलिए 29 के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि ए का कितना हो जाएगा, ए का 3 हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और बी का क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद सी का क्या हो जाएगा, तो सी का 2 हो जाएगा और डी का क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है 30 नंबर, जिला प्रशासन का आश्चर्य आप सभी को बताना है। तो 30 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, केवल सी, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देख लीजिए। अगला प्रश्न है उन्नीस इकतीस नंबर, उन्नीसवीं शताब्दी का एक महान समाज सुधार समाज सुधारक ईश्वर चंद्र विद्यासागर किस सामाजिक कार्य के लिए संघर्ष किया?
ऑप्शन थोड़ा सा कट गया है, मैं दिखा दूंगा आगे PDF में दिखा देता हूं आपको। तो 31 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, जल्दी से आप सभी बताइए। तो इसके लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे देखिए 32 नंबर है, लोकटक झील जो तैरता द्वीपों के लिए प्रसिद्ध है कहाँ स्थित है? तो लोकटक जो झील है आपका 32 नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी मणिपुर में स्थित है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे 33 नंबर है, भारतीय सम्राट हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित किसने लिखी? तो किसने लिखी आप सभी को बताना है। तो 33 के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी बाणभट्ट ने लिखा था, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए। अगला प्रश्न है आप सभी के लिए 34 नंबर, लगभग 95% यौगिक कार्बन के बने होते हैं, क्योंकि कार्बन में कौन सा आबंध पाया जाता है आप सभी को बताना है। तो कार्बन में कि कौन सा आबंध पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी बहुविध बंध पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के लिए 35 नंबर है, निम्नलिखित में को सुमेलित कीजिए और सही उत्तर चुनिए, सही उत्तर चुनिए। तो 35 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, ए हो जाएगा, यानी कि ए के लिए क्या हो जाएगा आपका दूसरा हो जाएगा और बी के लिए आपका पहला हो जाएगा। ऊपर थोड़ा सा दिखा देते हैं, चलिए देख लीजिए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका 36 नंबर है, धारा प्रवाह प्रवाह वाले चालक के चारों ओर किस प्रकार का क्षेत्र उत्पन्न होता है? तो देखिए वहाँ पर जो क्षेत्र उत्पन्न होता है कौन सा होता है? तो ऑप्शन नंबर बी चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के लिए है 37 नंबर, यदि एक अर्थव्यवस्था में एक बिंदु पर साम्य अवस्था है जहां निवेश और बचत की योजनाएं बराबर है तब सरकार का व्यय होगा, क्या होता है व्यय आप सभी को बताना है। तो 37 के लिए आपका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सरकार की आय के बराबर होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोगों के लिए है 38 नंबर, निम्नलिखित में से किस संगठन ने अपनी पहली आवश्यकता नैतानिक सूची प्रकाशित की है? तो 38 के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर यानी कि बी हो जाएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका है 39 नंबर, मानव प्रजनन में निषेचन आरंभ करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले पदार्थ फर्टिलिजिन का स्राव कहाँ से होता है आप सभी लोगों को बताना है। तो 39 के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी परिपक्व अंड से होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोगों के लिए है, छोटा कर देते हैं थोड़ा सा प्रश्न को। सूचना का अधिकार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य को छोड़कर सभी राज्यों में लागू होता है? तो इसके लिए आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न 41 नंबर, जियो के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन से हैं? दो घटक कौन से हैं? तो ऑप्शन नंबर बी वंश, नाम और जाति विशेष, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न 42 नंबर है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन 2019 में अपना पहला सौर मिशन भेजने वाला इसका क्या नाम है? यानी कि जो 2019 में भेजा गया था उसका नाम आप सभी को बताना है। तो option number C Aditya L one हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे है तैंतालीस नंबर, मानव शरीर में पेशियों को हड्डियों से जोड़ने का जोड़ने वाली संरचना को क्या कहते हैं? तो पेशी से जो हड्डी जोड़ता है उसका नाम आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि कंडरा जोड़ता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न चौवालीस नंबर है, किसमें केंद्रक झिल्ली नहीं पाया जाता है? केंद्रक झिल्ली किसमें नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी मोनेरा में नहीं पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर है, सामाजिक विकास को प्रक्रिया प्राथमिक रूप से में निम्नलिखित में से किस एक उद्देश्य के लिए की ओर निर्देशित होती है? निर्देशित होती है आप सभी लोगों को बताना है। तो पैंतालीस के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। तो ऑप्शन नंबर एक गरीबी और भूखमरी का निवारण, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न छियालीस नंबर है, अठारहवीं शताब्दी में किस देश ने जर्मनी पर शासन किया? जर्मनी पर शासन किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर है, भारत के दोनों लोकसभा और राज्यसभा में कोरम के लिए कुल सदस्यों का सा अंश आवश्यक है। कुल सदस्यों का कितना अंश आवश्यक है आप सभी लोगों को बताना है। तो सैंतालीस का देखिए ऑप्शन दिखा, तो इसके लिए आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही, ठीक है ना, एक बटा दस। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए अड़तालीस नंबर, साप्ताहिक चार्ली हेब्डो कहाँ से प्रकाशित किया जाता है? तो अड़तालीस के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पेरिस, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न उनचास नंबर, एच I N I इसके द्वारा यानी किस इसके द्वारा होता है, क्या होता है आप सभी को बताना है। तो उनचास के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी जीवाणु है, एक प्रकार का क्या है, जीवाणु है, ध्यान रखिएगा। पचास नंबर प्रश्न आप सभी देख लीजिए, यहाँ एक प्रसिद्ध साहित्यिक समारोह प्रति वर्ष आयोजित किया जाता है, कहाँ आयोजित किया जाता है आप सभी को बताना है। तो पचास के लिए आपका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए जयपुर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आपका इक्यावन नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है आप सभी लोगों से देख लीजिए, चक्र क्वांटम संख्या के कितने मान संभव हैं? तो इक्यावन के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर ए दो। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देखिए बावन नंबर, एक धातु के फॉस्फेट का सूत्र M H P O four है, इसके क्लोराइड का सूत्र आप सभी को बताना है क्या होगा। तो इसके लिए आपका सही जवाब आपका option number C M C L two हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न तिरपन नंबर है, किसमें एस पी संकलित कार्बन है? किसमें एस पी संकलित कार्बन है तो आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा C H double bond C H, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, हाइड्रोजन बम किस पर आधारित होता है? तो आप लोग याद रखिएगा नाभिकीय संलयन, ऑप्शन नंबर बी। वीडियो को शेयर कीजिए, सेशन अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, किसी प्रकार का कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, ठीक है ना। पचपन नंबर, इसका ऑक्सीकरण अंक सदैव एक होता है, ऑक्सीकरण अंक किसका सदैव एक होता है आप सभी को बताना है। तो पचपन का ए हो जाएगा फ्लोरीन।
अगला प्रश्न आप सभी लोगों के लिए छप्पन नंबर है, छऊ बिहार के अतिरिक्त इस राज्य का भी लोक नृत्य है, किस राज्य का हो आपको बताना है। तो छप्पन के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर ए पश्चिम बंगाल, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोगों के लिए संतावन नंबर है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के लिए नीति निर्देशक करने वाले तत्वों का उल्लेख करता है? तो नीति निर्देशक तत्वों को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और इसके लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी भाग चार हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के लिए, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं का उल्लेख करती है? तो आठवीं अनुसूची भाषाओं का उल्लेख करती है जिसमें बाईस भाषा। उनसठ नंबर प्रश्न है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक भारत के राष्ट्रपति रहे? कितने वर्ष तक भारत के राष्ट्रपति रहे आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी बारह वर्ष तक रहे, ध्यान रखिएगा, दो बार राष्ट्रपति बने थे। सर्वप्रथम भारतीय अभिनेत्री कौन सी है? सर्वप्रथम भारतीय अभिनेत्री आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर है दीपिका रानी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न इकसठ number, reserve bank of India के प्रथम भारतीय राज्यपाल यानी कि गवर्नर कौन थे आप सभी को बताना है। तो option number A C D Deshmukh थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है बासठ नंबर, वह विद्यार्थी जिसने रुपया का साइन डिजाइन किया वह कौन, वह कहाँ पढ़ रहा था, वह कहाँ पढ़ रहा था आप सभी को बताना है। तो बासठ के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यानी कि बी आईआईटी बॉम्बे, जिनका नाम क्या था आप सभी को बताना है कमेंट में, जल्दी से बताइए, ठीक है ना। चलिए तिरसठ नंबर, यह कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश था। कार्बन कर घोषित करने वाला प्रथम देश का नाम बताना है आप सभी को। तो ऑप्शन नंबर सी न्यूजीलैंड हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आ जाइए चौंसठ नंबर, कीवी चिड़ियाघर कहाँ पाई जाती है? कीवी कहाँ पाई जाती है आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी न्यूजीलैंड, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न पैंसठ नंबर, ब्राजील की मुद्रा का नाम आप सभी को बताना है। तो ब्राजील की मुद्रा ऑप्शन नंबर बी रियाल हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए छियासठ नंबर, शहद की मक्खी का विष कैसा होता है? शहद की मक्खी का विष कैसा होता है? तो प्रोटीन होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए सड़सठ नंबर, खाना पकाने का तेल वनस्पति घी में किस प्रक्रिया द्वारा बदलाव किया जा सकता है? तो सड़सठ के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हाइड्रोजनीकरण के द्वारा किया जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका अड़सठ नंबर, स्वर्णिम क्रांति किससे संबंधित है? स्वर्णिम क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर बी उत्थान कृषि से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। सड़सठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा भारत आने वाला पहला अंग्रेज जहाज था? पहला अंग्रेज जहाज का नाम आपको बताना है। तो उनहत्तर के लिए आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए एलिजाबेथ, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका सत्तर नंबर, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन प्राधिकृत है? सिक्का जारी कौन करता है? तो ऑप्शन नंबर बी वित्त मंत्रालय करता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर, गंगा की सहायक नदियां जो नीचे वर्णित है कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होती है बताना है। तो इकहत्तर के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो आपका ऑप्शन नंबर सी सोन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए बहत्तर नंबर, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग कर सकता है पत्र लिखकर।
किससे दे सकता है, आप सभी लोगों को बताना है। तो बहत्तर का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति को, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है तिहत्तर नंबर, निम्नलिखित में से सूर्योदय सबसे पहले कहाँ होता है? सूर्योदय सबसे पहले कहाँ होता है? तिहत्तर का जवाब बताइए। तो ऑप्शन नंबर डी टोक्यो में होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका चौहत्तर नंबर, मशहूर पेंटिंग, मशहूर पेंटिंग हंस दमयंती के चित्रकार कौन है? हंस दमयंती के चित्रकार कौन है? तो चौहत्तर के लिए सही जवाब ऑप्शन नंबर बी राजा रवि वर्मा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आपका पचहत्तर नंबर, निम्नलिखित पुस्तकों में कौन सी पुस्तक फणीश्वरनाथ रेणु के द्वारा रचित है? हिंदी के प्रश्न है, आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी मैला आंचल, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर, निर्वाचन आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है। निर्वाचन आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर ई डी उपयुक्त में से किसी के द्वारा भी नहीं हटाया जा सकता है, ध्यान रखिएगा। उसे महाभियोग प्रक्रिया ही एक होता है हटाने का। चलिए ये प्रश्न को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, इसका आंसर आप सभी को बताना है, जल्दी से पढ़ लीजिए सतहत्तर नंबर प्रश्न को और जल्दी से बताइए क्या होगा। तो सतहत्तर के लिए आपका सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि ए का दूसरा हो जाएगा, यानी कि कर्नाटक है कैगा के लिए, ठीक है। और आपका क्या हो जाएगा, यानी कि बी का चौथा हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा चौथा, तमिलनाडु यानी कुडनकुलम है, ठीक है ना। उसके बाद सी के लिए पहला हो जाएगा, उत्तर प्रदेश का है नरौरा, और गुजरात के लिए क्या हो जाएगा काकापारा, काकरापार, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, कितना नंबर, अठहत्तर नंबर, राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है राज्यसभा के संदर्भ में? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी कि सी, राज्यसभा का गठन उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था, यही कथन क्या है, गलत है, ठीक है ना। राज्यसभा का गठन आठ अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है, अंठावन को नहीं। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाइए। अगला प्रश्न है आपसे उनासी नंबर, टाइगर वुड किस खेल से संबंधित है? टाइगर वुड किस खेल से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर ए गोल्फ से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। अस्सी नंबर प्रश्न है, हाल ही में ब्राजील में नवजात शिशुओं में माइक्रोसेफली या लघु शीर्षता के लक्षण मिले हैं, इसका कारण आप सभी लोगों को बताना है। तो एक करंट के प्रश्न है, अस्सी के लिए आपका सही जवाब option number A Zika virus हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न इक्यासी नंबर, रेड क्रॉस प्लेग पर प्रतीक है। रेड क्रॉस प्लेग पर क्या प्रतीक है आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर बी सफ़ेद रंग की पृष्ठभूमि पर लाल क्रॉस दिखाया गया है। अगला प्रश्न है बयासी नंबर, ब्रह्मोस मुख्य रूप से है एक क्या है आप सभी को बताना है। तो बयासी के लिए सी जहाज विरोधी मिसाइल है, ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है आपका तिरासी नंबर, पीएच एक संक्षिप्त नाम है डैश के लिए, तो पावर ऑफ हाइड्रोजन आप सभी बोल सकते हैं, हाइड्रोजन की पावर, ठीक है ना, सोरेनसन ने खोजा था, बनाया था। चौरासी के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, सॉरी प्रश्न को पढ़िए, समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को परिभाषित करता है, तो त्वरण ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। पचासी के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, पहले प्रश्न को पढ़िए, निम्नलिखित में से कौन रोग जीवाणु के कारण होता है, कौन रोग जीवाणु के कारण होता है, तो ऑप्शन नंबर बी क्षय रोग होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न छियासी नंबर, कोला पेय में कौन सी औषधि पाई जाती है, तो इसके लिए ऑप्शन नंबर डी कैफीन हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी देख लीजिए, सूची मिलाना, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। चलिए जल्दी से बताइए, थोड़ा छोटा करते हैं प्रश्न को इसको, ठीक है ना। चलिए प्रश्न छोटा कर दिए हैं, जल्दी से बताइए सतासी का सही जवाब क्या हो जाएगा। देखिए बैटरी भी अब चार्ज नहीं है, ठीक है ना, जल्दी से क्लास आप लोगों का चल जाएगा। तो सतासी के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, मिला लीजिएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न अट्ठासी नंबर है, दुधारू पशुओं में कैल्शियम की कमी के कारण होता है, कौन सा रोग होता है आप सभी को बताना है, ऑप्शन दिखाते हैं। इसके लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, तो आपका option number A milk fever होता है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न भी देख लीजिए, थोड़ा लेंथी प्रश्न है, इसके लिए भी आपको कूट दिया गया है, आप सभी लोगों को बताना है कि इसके लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो अट्ठासी के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से, सॉरी नवासी के लिए क्या होगा जल्दी से बताइए। तो नवासी के लिए आपका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, मिला लीजिएगा आप सभी लोग, ठीक है ना। नब्बे भी आपका कूट वाला प्रश्न है, आप सभी प्रश्न को पढ़िए जल्दी से। कह रहा है सूची एक भारतीय वन्य जीव नस्ल को सूची दो वैज्ञानिक नाम से सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट को कूट से सही उत्तर चुनिए। देखिए एक कूट ए हो गया, सूची दो हो गया, इसको आपको मिलाना है कि कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो नब्बे के लिए सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ए का एक का क्या होगा दूसरा हो जाएगा, ठीक है ना, और बी का क्या होगा पहला हो जाएगा, ठीक है ना, आप लोग मिला लीजिए। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न इक्यानवे नंबर, प्राचीन राज्य अवंती की राजधानी थी, कहाँ थी आप सभी लोगों को बताना है। तो अवंती की राजधानी आपका ऑप्शन नंबर सी उज्जैन थी, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए बानवे नंबर, मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का उत्पादन करती है? वृद्धि हार्मोन का उत्पादन कौन करती है? तो ऑप्शन नंबर बी पिट्यूटरी ग्रंथि, जिसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। तिरानवे नंबर, वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो चौदह सौ अंठानवे में आया था, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है चौरानवे नंबर, चाणक्य को इससे भी जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है चाणक्य को? चौरानवे के लिए आपका सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि विष्णुगुप्त के नाम से जानते हैं या कौटिल्य, ठीक है ना।
सॉरी, अगला, अब अगला प्रश्न को देख लीजिए पंचानवे नंबर, पृथ्वी के सतह का कितना भाग समुद्र तल से प्राप्त है? तो पंचानवे के लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी उनतीस प्रतिशत, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए क्या है, छियानवे नंबर, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मिलाया गया है? चलिए देखते हैं ऑप्शन में क्या पूछा है। तो इसके लिए आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नाइस रूपांतरित, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है आपका संतानवे नंबर, आप सभी देख लीजिए, कह रहा है कालाहारी रेगिस्तान कहाँ स्थित है? कालाहारी कहाँ है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि दक्षिण अफ्रीका में है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आप सभी के अंठानवे नंबर है, इनमें से प्रथम किसे स्थापित किया गया था? प्रथम किसे स्थापित किया गया था? तो अंठानवे नंबर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बम्बई विश्वविद्यालय को स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न आपका निन्यानवे नंबर है, योजना किस सूची में वर्णित है? योजना किस सूची में वर्णित है? तो ऑप्शन नंबर डी समवर्ती सूची, ध्यान रखिएगा। आपके सेशन का लास्ट प्रश्न है सौ नंबर, राष्ट्रीय विकास परिषद एक है, क्या है आप सभी को बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी गैर राजनीतिक संस्था है। तो जैसा कि आज के इस लाइव सेशन में हम लोगों ने सौ प्रश्नों को कंप्लीट किया है। अगर किसी भी प्रश्न को लेकर के आपको किसी प्रकार का डाउट है तो आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सेशन लाइव अच्छा लगा हो, क्वेश्चन का लेवल क्या था आप सभी कमेंट में इस बात को भी बताइएगा। आप कितना स्कोर कर पाए इसे भी कमेंट में बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो ऐसे ऐसे प्रैक्टिस सेट से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए और लाइक कीजिए और सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपके साथ साथ आपका प्यारा भाई, प्यारा फ्रेंड, प्यारा दोस्त भी इस प्रीव्यू प्रैक्टिस सेट से छूट ना पाए, ठीक है ना। तो चलिए आज के सेशन को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं फिर अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।